असलालेकुम मैंने में जावितिक बलावयान आज की इस टूटोरिल में मैं आप लोग को स्टोर पोसिजर के थूरू रिकॉर्ड इंसट करना सिखाऊंगा इसके बाद अप्डेट और डिलीट के बताता हैं आपको सब्सक्राइब हम स्टोर पोसिजर बनाते हैं मैं लास्ट अभी क्लास डिसेंट ली ती जिसमें मैंने रिकॉर्ड फेच करा है था इसके लाइक की क्यूरी लगाए थी इस्टोर पोसिजर के थूरू हम इंसट करेंगे तो वही स्टैप से हमने क्रियेट प्रॉसिजर हमने स्टोर पर से को नाम दे दिया सविरेक मिसाले सेव सेव एस स्टोएंट का नादा टेबल है आर नमर में आटो इंकरिमेंट रखा हुआ है यह मुझे देने की ज़रूत नहीं है रिकॉर्ड सेव कराने के लिए स्टोएंट का नाम एंवर्चार है फादर नहीं देना जाते हैं जहां मैंने नला लाओ किया वह जिनको अगर में स्टोर पो बेहां कि यह वही टाइप है जो इसको मनें डेवल के कॉलम मिंदी बीए और फुक्तोर ने फॉटी करेक्टर रख दिये पर एक और वेरिबल ले लिया मैंने एफन के नाम से और इसको भी मैं जो है वह इसको इसको प्रेटर इसको एड्रेस के लिए मैंने एडी के नाम से और इसकी टाइब में वर्चारी जो मैं दीव यह रखूंगा है और वहां मैंने करेक्टर इसके लिए पास किया मैं 50 लेगे शूर अंतर कर ज्यादा करेक्टर होने चाहिए है कर मैं भी चेंज कर लूँगा यह मैं इसको अंडेट करेक्टर दे रहते हूं इसी तरिके से हम डेट वर्थ है रख रख देड के टाइब है तो मैं उसके लिए वी वी ब्रेटे में पास करती और यूज प है और यहां पर धे की लाबार मैने यहां पर गैट यहां मैंसगा भी लगाया हुआ है अगर मुसको नल चोड़ दूंगा तो आटोमधली वह तो मैं यहां पर इसको mention नहीं करता है पर इसके बार आपने आज लिखना है पिर क्योंन लगा दिनी है अपने का इंसर्ट इंटू टी बी एल स्टुडेंट और फिर हमने कॉलम के नाम देदी है हमने का इस नेम और हमने इसी तरह के दूसरी फिल्ड है एस एड्रेस है और इसी तरह के से डी ओ भी पर लियू का कीवर्ड लगाते हैं अब हम परामीटर बताएं कि कौन सी विल्ड कहां पर जाए है तो आस नेम में इस नेम स्कत्राइब बाइब नेम स्कत्राइब इस नेम इस नेम से विल्यूर पास किया है और इड्रेस के लिए मैंने जो एडी के नाम से बनाए वहां आप यह पर देंगे और जिए एडेट के लिए ने डी के नम से बनाया था है तो हमने का एड़ डरे डी पास कर दिया अब इन पैरमीटर्स को वे लिए मुझे महां से नहीं पड़ेगी फ़र्म से तो मैं इसको पहले तो इसका एक्जिक्यूट कराता हूं एक्जिकूट करने के बाद अब हमने इसर की क्यूरी लगानी है जिससे स्टोर पोजिएर को यूज करते हुए तो पहले तो हम यहां पर डिजाइन बना लेते हैं हमने लेबल दिया मैंने के दिया है रोल नमर तो अटरिंग के मैंट है मैं एस नेम स्टूडेंट नेम के नाम से एक लेबल पास करता हूं इसके सामने टेग बोस दे दिया हमने और इसको हमने कह दिया थी एक्स ती नेम तुरह से अगर मैं फॉंड स्टाइल बगरा बड़ी रखने जाता हूं पूरे फॉर्म भी कर लेते हैं हमने फॉंड पे आकर मैं लियाओट पर इतना फोकस नहीं कर रहा हूं प्रोग्रामिंग कोड फोकस कर रहा हूं लियाओट वगरा जो है वह इसके बाद को प्रोजेक्ट बनाना स्टाट करेंगे तो फिर वहां भी हम लियाओट को देख लेंगे फिल वक्त हमारा जो मकसद है कि कॉंसेप के लिए हो जाए कि किस तरीके से जो है वह कोड लिखते हैं किस तरह से मिस्ट्रोपोसियर को यूज करते हैं ताकि हम कोई भी प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे तो वहां भी हमारे लिए मुश्किल ना हो हमने का स्टुडेंट ने हैं और इसी तरीके से वह ने फादर नेम के लिए कॉलम दे दिया पिर इस तरह से हमने डिट एड्रेस के लिए देए इसको मैं मल्टी लाइन ट्रू कर देता हूँ अब डिट अब बर्थ के रिमें यहां पर डेट टाइम पिकर देए ता हूँ अब डेट अब बिकर देए पर में चूखे हमने वहां पर जो कॉलम पिकर रखी और यहां पर जो डिय्ट आ रही है वह आ रही है ओर रही है यहां पर और आप यहां पर यहां पर यहां आamped यह को मुष iدي जो कि हम उसके अंदर डा डि́ट की ट्राइक के अंदर लगावा से हैं मिश्फ कर друз through कि वास यह होइध की रखी है, और डीट के लिए हमें लाज़ी बत आप साइब अचाो खो फाड़ ने पड़ाता है यहां हमें सेव के लिए बड़न देता हूँ अब इस पर आने के लिए हम मुझे लाज़ी बाते वही तरीका रखना है एस्कुल कमाड नहीं मुझे चाहिए क्यों मुझे पैरामीटर्स को वेल्यू भी असाइन करनी है तो हम SQL कमाड ले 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 लिए हमने का SQL कमाड अबजेक किसी भी नाम से अबजेक बना लिए हमने इसको और इसके बाद यहां पर आ कि हम इतने store procedure का नाम दे देंगे इस नाम से हमने store procedure बनाया है और हमने बनाये यहां पर से वाला से एस्टेडी का तो मैं इसको यहां से कॉपी कर देता हूँ पर इसके बाद असी है था से हम यहां पर सो कनेक्शन का आपजेट दे देंगे इस जो कनेक्शन ने बनाया है अब मुझे परमीटर्स को वे लिए पहले दो इसको यह बताने है कि इस्टोर पोसिजर है हमें का cmd.comand type equal to command type .store procedure हम इसको यह बता दिये कि store procedure है अब हमें परमीटर्स को वे देनी जरूरी है अच्छा बेतर तो ही कि आप उनको टेक बोस इसको नाम दे दिया करें यह हमारे लिए बहतर रहता हूँ इसको दिया वाए इसी तरीके से इसको मैं यह आवे देता हूँ txt fnam और इसको मैं ने कर दिया txt address और फिसको मैं देता हूँ dt d o b डेटर पर अब मैं पैरामीटर को वेलियो दूँँगा मैंने का cmd.parameter.add with value और यहां पर जमारा पैरामीटर उसको नाम है n के नाम से जिसको मैं value assign करूँगा और इसको value दोने जाता हूँ txt name dot text से इसी तरीके से आमने का cmd.parameter add with value और हमने कह दिया add the rate fn और यह value लेना चाहता हूँ txt fnm dot text से और इसी तरह से हमने पैरामेट with value और यहां मैं देना चाहता हूँ मैंने बनाया था a d के नाम से यहां पर ख्यार यह रखीगा जो आपने store procedure बनाते वाद जो भी वे पैरामीटरs variable assign के लिए मैं आपने वही वहां पर assign करने है और नहीं को value अपने देनी है address के लिए मैंने a d लिया वाए तो मैं यहां पर a d पास करूँगा address के लिए और इसको फिर अपने ट्रेक बोस का reference देनुगा जहांसे इसको value मिलेगी और date के लिए मैंने d लिया था तो मैंने का cmd parameter add with value और मैंने यह कह दिया add the rate d और यह value ले लेगा date date of birth dot text यह ना अच्छा अब जो कि मैंने यहां पर numeric रखावाँ इसके मने शॉट किया वहां पर भी मैंने शॉट किया तो मुझे को date के format में सो date की type भी string होती है और उसमें जो आसानिक से चली जाएगे तो dot text का method ही हमारे लिए enough है हम मैं connected architecture पर रहके क्यूरी execute करना चाहता हूं तो पहले मैं open connection करूंगा और cmd का method होता है क्यूरी को execute करने के लिए execute non query मैं शुरू में बता चुका हूँ आपको जब मैं introduction लियाता है एडियो का execute non query का method single record insert update और delete यह तीनों मकसद purpose के लिए single record insert करना अपडेट करना है डिलीट करने के लिए हम execute non query का method यूज़ करते हैं और इसी दर दर ने connection को close कर दिया और फिर मैं message box pass कर देता हूँ message देने के लिए हमने का record save अब मैं जाता हूँ जिसे record save हो जाए तो साथ मुझे show भी हो जाए तो मैंने जोकर load event पे code रखाव है तो मैं इस code को यहां से अटा देता हूँ और इसको मैं एक white method जिसके को रिटन टाइप नहीं होती मैं एक white method बना लेता हूँ मैं नाम एक दीक मिसले fill grid और इस method के अंदर आके मैं record pass कर देता हूँ फिर आपने वह method यहां भी call कर दिया load event पे और इसी तरीके से आपने save करते हूए यहां भी method pass कर देता है अब जिसरे record सेव होगा तो मुझे grid में शो हो जाएगा तो मुझे तसलिफ जाएगी कि हाँ भी मेरा record जो है वो table के अंदर save हो चुका है ठीक है यह प्राने record जा रहे हैं जो मुझेद है वो आ रहे हैं आपके बास मैं नहीं record देना चाहता हूँ रोल नमर और अटक्रिमेंट है मैंने नाम रख दिया हमें मैंने का अब्दूर्रह्मान अड्रेस हमने करा दिया क्लिफ्ट्रेंड कराची ठीक है डेटर पर दे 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 हैं कोई भी रख लेते हैं पराने कोई डेट है मैं नाइंटी नैंटी एट की तो मैंने सेव करते हैं 97 डिकोड़् सेव हो गया अब मैं यह यहां पर आपर देखता हूँ तो मेरे पर रिकोड़् एड़ हो चुका है अब देख डेट और डेकली जो है वो बनाते हुए table बनाते हुए उसी में देंगे आप को दिखाता हूँ मैंने get date का method लगायता date of admission में यहां मैंने get date लगायता तो मैंने date of admission मैंने ने दी बलके system से ले लि तो system से date of admission आपके जहां पर पास हो गई date of word मैंने assign कर दी है और यह बागी रिकॉर्ड में ना साइन कर दी यह record app का सारा से हो गया इसी दरह के साब अगर मैं update करना चाहता हूं तो फिस्टोर बेंड्य का बन जाएगा डेलेट के लिए डिलेड़् बन जाएगा तो फिर मैं उसको हम को बताता हूं कि किस तरह किसे हम अपडेट करते हैं और कैसे हम डिलीट करते हैं अगर हम अपडेट करना चाहते हैं तो इसके लिए भिर हम बनाएंगे उसमें अपडेट की क्यूरी लगेगी तो बागी सब चीज़े तो वही होंगी सिर्फ और सिर्फ यहां पर हमारे चेंज एक एकियु इस जाएगे मैं नाम मीचे चेंज करना पड़ाए गहाँ इस का मैंने का मैं नाम रखता जाता अ बेट STD और इन सबकों मैं अपडेट करना जाता हूं और साथ मैं मैं एक और बनता हूँ आर के नाम से उसकी टाय मैं इंट रहूंगा जो मैं बताऊ-उगा कि चो कि युनीक वेल्यू है कि किसके xraxald pe кстати का ऑपडेट करें तो एक आपको अब डिएट करें तो एक आपको अबर रोल नॉम्हार जो है। यूनिक है। इसकि सबसे अपडेट करें करें ł यहा है ने कियरे चंज करें है। हम पने का अपडेट फिर इसके बाद हमने का अपडेट हम fname equal to add the rate fn से equal to name n से और इसी तरस अड्रेस को जो वेलियू आएगी वो आजागे parameter add the rate ad से और d o b को वेलियू आजाएगी add the rate d से ठीक है जे पिर इसके साथ ही हम यहाँ पर लगाएंगे वेर का क्वलाउस हमने का उसके साथ से करो वेर र नमबर एक्वल टू अड़ रेट तो अप्डेट इकूरी हमने है यह पास कर दी है और इसके मैं एक्जिक्यूट कर देता हूं यह एक्जिक्यूट हो गया अब इसका मतलब है कि अपडेट करना जाता हूं तो यह इसका नाम में रखा अपडेट एस्टेडी तो अब अब अपडेट के लिए रोल नमर भी चाहिए अच्छा अब यहां तेके दो तीन तरीक है अगर एक तो यह मैं डिरेक्ली ग्रेट से भी ले सकता हूं मैं आप दिखाता हूं मैं बहले तो मैं यहां से रोल नमर के लिए कोरम लेता हूं कि यह मैंने इसको नाम दे दिए हैं भी एक्स टी आर नमबर और इस povo कोई इस पे लिक नसके तो मैं इसको यह तो reading नहीं बना सकते । नहीं बना सकते और चाहें तो इसको एंयाबल फॉस। कर देते जए घूङ है अफ। इसमों कोई लिक नहीं सकता अब दो थिन थारीका है एक तरीका तो ये एक का अर। मैं अगर हम चाहते हैं कि जैसे ही मैं इस सेल को क्लिक करूँ तो यह डेटा यहां पर जा ताकि मैं अपडेट कर सकू हूँ नियक्त ऑच दूसरा दएक्टा कर यह कि अगर आपके पस फॉरं की अतर जगह है कि घृट भी आ रही है और गिड़ेट के साथ हम यहां भी है अपडेट भी कर रहे हैं तो फिर तो सही है लैंकि ज़ Häता नौर्मली ऐसा नहीं होता है हम अच्छी अप्लिकेशा बनाते हैं तो फिर हम एक सर्च का बनाते हैं फिर एक निया विंडू कुलती है और वहां पर हम सर्च करते हैं और फिर उस सर्च पर हम जो है वह आप डेटा हमारे पस यहां पास हो जाता हूँ और फिर हम अपडेट का क्यूरी लगा है अगर मैं सिंबल यहां से करना चाहता हूँ तो आपने सेल को क्लिक किया और यहां पर आके आपके पास इवन्ट होता है सेल क्लिक इवन्ट का देखें जिर सेल क्लिक इवन्ट है अब इस रो के अंदर मैं किसी भी सेल को क्लिक करता हूँ तो वो रो बसीलिक कैप्चर हो जा तो यहां पर आके हमने अगर यूं करना है तो कहां का चाहिए जिसे मैं का TXT हो इसको नाम देते है आर नमर को तो इस टेक बोस का हमने नाम रखा हुए अचारी दिया हुए TXTR नमर दिया हुए तो यहां देना चाहता हो तो जीरो दोंगा जीरो इन्डेक्स ऑड 근데 एक जिए डू इन्डेक्स जिसरिए और ह पर इसका नमर में बास करतो अब nihya father nineोुगिया पर address होगी और यहां पर देते हैं हमने का TXT, addXT name ठीक है जी और इसी तरीके से हमारे पास Fnam address date of birth date of admission मैं नहीं देना चाहता हूं कि का update करें तो नहीं देना चाहे तो उसके लिए एक date टैमपिकल लगा लें और उसको भी हम यहां से पास कर देते हैं ठीक है अगर हम देख हम चाहते सिस्टम से उठाना है तो सिस्टम से रहने ठीक है ठीक है अब यहां पर आके मैंने दे हमने दीए तो अब चाह siya होगा जब मैं किसी भी रोगो क्लिक करूंगा दे jag is right रहा है अब यह.भी मने रिकोर्ट किया था इसमीं अडरेस भी था क्लिक करूंगा तो त क्लिक करूंगा और वह रिकोर्ण और आपकर आजाया यह भी एक तरिका लिकों मेरे पास आ जाँ व पर इस से ज़ाओं तो था लाच यह करें इया जाता है उन्सितरbers नहीं में तो फिर दो तरहां और जाहता है उन्सेल्स ना को जबते हैं और वह आयां नहीं होर णिस उन्स के था दुछ आप अन्दर उन यह जम दोब मता है ना थो ऐस फ़ीर से नहीं हो साथ जाए लेकि ज्यादा पर यह होता कि सर्च के बटन होता है वो ज्यादा बेतर होता है तो मैं वह काम कराता हूँ अब ये डेटर में कैसे वहां से उठाऊंगा तो आपने यहां पर बटन मना दिया सर्च का ठीक है अब सर्च के बटन पर मैं चाहता हूँ निया फॉर्म को ले और उसमें ये टेक बाउस तो ग्रेड या चाहिए और ये कोड भी में ये वही चाहिए तुम्हें कोपी कर लेता हूँ मैं निया फॉर्म को लाता है एड विंडर फॉर्म और यहां ते बने फॉर्म ले लिया और इसके नाम अमने रख दिया i.firm सर्च अब इस फॉर्म पे मैंने टेक बोक्स दिया कोड में वही करूंगा जो मेरे वहाँ कोड किया वह क्योंकि मुझे तो बिसकिलिई लायक की क्यों लिए लगानी इस टेक बोक्स से और यहाँ पर आके मैंने डेटा घ्रेट यू ले लिया कोड में अब किसाने कापी किया था हम आ से जो मैंने उस फोंपर किया वादा कोड में लिए खुड काफी है और कुछ निया कोड करने की ज़रूरत नहीं है भागी लैबरेडी वगेरा मैं कॉल करनी हुड़ेगी इस पर कनेक्शन के लिए चाहिए तो मैंने जो कनेक्शन इस्ट्रिंग यहां पर कॉल की थी आप्लिक्शन कॉंजिक फायल वाली वह मैं यहां पर पास कर देता हूँ तो तो फिर लाइबरी देते हैं तब क्या होगा यहां पर मैंने टेक बोस से मैच करवा दिया है अगर मैं चाहता हूँ जैसे फॉर्म कुले तो सारा डेड़ा भी लेकर आ जाए तो फिर वो भी हो मैं बस कोड़ तो हुआ यह वाला कोड वाइड मैटर वाला कोड़ यही मैं उठा लेता हूँ और उठा के जो अपने फॉर्म पर सर्च के बटन दे आगया अब सर्च के बटन में में वह वाला फॉर्म खुल वाऊंगा हमने का एफ फारेम सर्च अबजिक बना है इसका अब जब मैं जाता हूँ तो मैं इसको शो डायलोग करके मैं कॉल करूंगा ताकि डायलोग बॉक्स की शिकल में अब बना है दूसरी बच इसे एडवांटी यहां पर आजाएगा तो फिर इसके बाद आपने क्या करना है यह जो कोड मैंने यहां किया था आप अपने इस के सेल के लिए का इवन लेने आप देके पहले तो मैं रिखाता हूँ आपको यहां रून करेंगे और मैं सर्च का बडन प्रेसी करूँंगा तो मेरे पास वो यह आ जागा यह यहां रहा है यहां में क्लिक करहूँ तो यह इन है यहां पर आजा यहां जाहा है ध्युवचे और मुजे दो काम करने पदेंगी एक विछे बनानी पढ़ेगी और उसमें static variable रखने पढ़ेंगे इसलिए रखेंगे क्योंकि नॉन static variable जैसे वह फॉर्म बंद होगा तो वह उसकी value का गार्विच कर देगा computer उसकी value गार्विच कर देगा लिए static गार्विच नहीं कर रहागा जब तक application बंद नहीं होती है तो इसलिए हमें static variable रखते मैंगे class के अंदर दूसरा पहले class है मैं एक class1 के नाम से रहे देता हूं क्लास को और इस class के अंदर मुझे static variable बनाता हूं मैंने का पॉब्लिक string ही ले ले लिए हमने तो value बास करनी है मैंने का r के नम से बना लेता हूं, static बनाए गया, ठीके जिए, फिर मैंने का public, static, string, और मैं n के नम से बना लेता हूं, अच्छार इस दो तीन तरीक है, अगर मैं चाहता हो के एक ही वेलु दे दो, तो भी जिए तरीका है, और अगर सारे static बनाए है सारे वेलु करना चाहएं तो भी कर सकते हैं, अगर एक ही वेल्यू में देता हूँ, और मैं टेक बोस्ट के इवन्ट पे देता हूँ, तो फिर मुझे वहां पर डेटाबेस से सारा डेटा उड़ाना पड़ेगा, तो पहले यह कर देता हूँ, फिर बाद मैं किस काम मौखे पे मैं यह कर लूँगा, कि मैं उसके लिए अलग अलग कर लूँगा और फिर डेटाबेस उठा लेंगे एक विले देने के बाद तो मैं आर एन इस सिदर मैंने का एफ एन और डेट के लिए भी मैं जो है वो डी ले देता हूँ यह चार्ड डेट हम यह चाहिए और एड्रेस भी है तो हम ने का पबलिक इस्टेटिक स्ट्रेंग एडिक तिक जब अब हम इसको वेलियू असाइंड करेंगे फॉर्म से मैं इसके इवन्ट पर आता हूँ सेल के लिए की इवन्ट लेता हूँ और यहां पर आके मैंने का स्टेटिक वेलिवल है तो हमने क्लास के नाम से आएगा मैंने का क्लास वन डॉट आर एक्वल टू डेटा ग्रीड विव वन डॉट करंट रो .cells पहले पॉसिशन पर है तो मने का 0.value .twist इसी तरह की से मैं बाकियों कभी वेलिव देता हूँ तो यहां मैं क्लास को वेलिव दूँगा क्लास डॉट एंड दुसा वेरीबल था क्लास उन के अंदर इस्टटिक वेरीबल था फिर था FN का और फिर था इसके बाद फिर तर्टीब तो आगी पिछ दो को मसला नहीं है लेकिन यहां मुझे देखना पड़े कि तर्टीब जो मैंने grid के अंदर event दिये मैंने तो हम उसको रखते हूं और फिर इसके बाद एड्रेस के लिए मैंने ad रहा था और इसके बाद date है तो असल चीज़ तो index है यह तो खेर हम मसला नहीं है और मैंने d बना लिया तो one index पर आपके पास name था यानि second index है third index पर आपके father name था और address है आपके fourth index पर date of birth आपके पास थी fifth index पर टेक्ट जिए जी जे याँ चली जाएगी जब चली जाएगी इन के अंधर स्टेटिक वेरीबल पर चली जाएगी तो फिर हम फ़र्म पे आएंगे और जहां मैंने फ़र्म का शोट डैलोग किया था अब फ़र्म खुलेगा ना तो इसके बात क्या करेंगे कि मैं वह गए लि आ Paul ठेकिते जी एक सी आजए हमなくा नें और यह भी ले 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 लेगा किसे क्लास Enterprise ले ले किसे क्लास वन डोपन कि मरेना कि ट्य ही ड्रिक रेस यह भें ₩ था जी आजह सम्व कहता लेगा से क्लास वन डॉट एडी से और टी डी टी डेट ओफ बर्थ ये विली लेगा किसे किलास वन डॉट डी से ठीक है अब मैं करता हूं यहां पर देखते हैं क्या पूरिशन होती है अब जाए बन प्रेस किया यह फॉर्म आगया अब चाहिए लाइक करता हूं यहां से बंद करता हूं देखे जी वेली आउके बस आ रही है ठीक है अब मैं जाता हूं मैं जैसे क्लिक करूं वह विली भी चली जाए ना तो फिर आप आपने क्या करना है ग्रेट जिस पर मैं द किती है जब क्लॉस हो जाए ते ओधा इसके बाद दिस डॉट क्लोस मैं ऐसकו क्लोस कर दघए ओ किलिए अभी फॉर्म बंड हो जाएका मैं कोई और डिटा लेता हूं तो वो आ जाएगा इस तरह से से जो चाहते हैं मारे रफु कीरनी लगाता हूँ हम आपडेट की बटन पर आ जाते हैं अब सर्च हो चुका है तो मैं अपडेट और डिलीट नहीं अमरे लिए बड़क्राइब आसन हो जाएगा क्योंकि सार्च तो हो चुका है हमने का अपडेट और इसी दरीगे से डिलीट भी है जिसे फौरान की बनी हो तो फिर हम डिलीट नहीं करते हैं कि हमने फौरान की नहीं बनाई है तो फिर हम प्रामरी की मीनी बनाई अब तो कम बैसे कर रहा है तो मैं अपडेट के बन पर आ जाता हूँ और जो मैंने यहां पे काम किया था इसकल कमान वला से वला मैं वही कपी कर दूँगा और अपडेट के जो मैंने पैरामीटर बना है जो मैंतल नाम दिया था वह यह दिया था अपडेट एस्टेडी वह मैं यहां पर आपके चेंज कर दूंगा सेफ के जगा अपडेट आजाएगा और बागी सब्सक्राइगी एक चीज़ का मुझे अदावा करना पड़ेगा आर के लिए हमने का cmd.parameters.addWithValue और मैंने कह दिया at the rate r और यह value ले लेगा किससे txtr number.txt है मैसेज़ चेंज करना जाओ तो मैसेज़ चेंज करा लो हमने मैसेज़ चेंज कर लेते हैं इनका record update अजय यह भी हमने करना चाहिए अस्वलन के कोई directly update प्रेश नकरें जब तक यह null न लोह तो न न करें आगर कोई search करता है तो search किया है और जब यह एक हाली आ गया है तो फिर update मैं जो आपडेट करना चाहता है ना तो फिर हम कंडिशन लगा लेते हमने का इस टी एक्स टी आर नमबर डॉट टैक्स नॉट एक्वल टू एम्टी है तो खाली नहीं होता है तो देर इस ब्लॉक में आना टीक है जी और अधर वाइज एक मैसेज़ पास कर देंगे हम इसको हमने का इल्स मैसेज़ बॉक्स शो हमने का फरस्ट सर्च विकार्ड पहरे सर्च करो अपडेट जिसों करना चाहते हूं कि अगर अब जाने कि कोई अपडेट कर देगा तो कोई मसा नहीं है वापए डेट नहीं है खाली बड़ा ऐे हैं यह मैसेज आ गया है अगर वो सर्च करता है और जाके कोई भी अब मैं अगर अपडेट बटन प्रेस कर दूंगा तो अब ये रिकॉर्ड आपका अपडेट हो जाएगा तो यहां पी आपके पास डेटा आचुका है ठीक है जी किलियर है इसी तरीका तका है मैं डिलीट के लिए बनाना चाहता हूं तो अब आपने यहां पे जिब प्रोसीजर बनाया था मैं मुझे वही सब चीज़ें चाहिए है क्यूरी चेंज करनी है तो बाकी पैरामीटर के जरूत नहीं है मुझे यहां पे मुझे सिब एक पैरामीटर चाहिए हार के लिए मैं रोल नमबर के साफ़ पूरी रोग तो हम जी क्यूरी चेंज कर देंगे हमने का डिलीट टीविल स्टूडेंट्स और फिर हमने कह दिया वियर आर नमबर एकुल टू अड़ रेट आर तो हम इसको एक्जिकूट करता हूं मैं इसको अच्छा सुरी नाम में चैनिक है हमने का डिलीट स्ट्डी हम मैं इसको एक्जिकूट कर दिया एक्जिकूट हो गया अब क्या होगा कि मैं अगर डिलीट के बटन पे आता हूं तो सारा कोड तो वही होगा आर नमबर को यह से मैच्च करेंगे तो यहां से भी इटा देंगे और यहां मैं नाम रखा था इसका डिलीट स्ट्डी इस्ट्रोप उसी का अबने का डिलीट एस्ट्डी वह मैं आपास कर दूँगा और रिकॉर्ड डिलीट मैसी भी चैन्जिक कर लेता है आप का होगा अगर मैं किसी के भी इड़ीट पहले फुर्छ करेंगे करेंगे कफूर्ड बॉडी पास आख हुआ है आपके घ्रकॉर्ड नम कर दो पास रिकार्ड नमर 8 शाचीं एय।ykा जी क्लियर है तुछ तरी के से हम स्टोर पोजे के तुरू इंसर्ट अपडेटीट करते तो नेक्स पिर मैं आपको जो है वो लॉग इन वाला काम करा हूंगा जिसमें लॉग इन करेंगे और पर इस पर आगे फर्दर काम करेंगे तो ठीकि जी अलाफिस